जून दो हज़ार उन्नीस की बात है। कर्टिस विटसन और उनका परिवार कैलिफोर्निया की एक नदी में फ्लोटिंग ट्रिप के मजे ले रहा था। विटसन, उनकी प्रेमिका और उनकी तेरह साल की बेटी तीन दिनों की इस यात्रा के बाद एक झरने तक पहुंचे। विटसन सात साल पहले भी यहाँ आ चुके थे और जानते थे कि इस झरने से उतरना कोई मुश्किल काम नहीं है, बस वहां लटकी हुई एक रस्सी का सहारा लेना होगा। रस्सी जो सात साल पहले वहां लटकी थी मगर आज गायब थी। तीनों फंस चुके थे। सेलफोन नेटवर्क तो मीलों पहले साथ छोड़ चुका था और सबसे निकटतम कैंप भी वहां से मीलों दूर था। कहने का मतलब ये कि अब तीन लोगों के पास बचने की कोई उम्मीद नहीं थी, या फिर थी।
डोनेट कार्ट और वॉइस ऑफ स्लम जुड़कर दिल्ली और नोएडा के स्लम्स में गरीबों को फ्री ऑक्सीजन सप्लाईज प्रोवाइड करने का प्रयास कर रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाकर डोनेट कार्ट पे अभी डोनेट करें। इन गरीब परिवारों का सहारा बने।
नमस्ते, मेरा नाम Prateeksha है और आप देख रहे हैं उम्मीद की बात। विटसन और उसके परिवार की इस सच्ची स्टोरी का सुखांत हम इस शो के अंत में आपसे डिस्कस करेंगे। अंत में इसलिए क्योंकि उम्मीद कोई फास्ट फूड नहीं है, हल्की आंच में पकने वाला दमपुख्त है। वो क्या कहते हैं, आह को चाहिए एक उम्र असर होने तक। तो अभी अपने शो के मेन पार्ट की ओर बढ़ा जाए और बात की जाए कोविड महामारी की दूसरी वेव के दौरान उम्मीद बन रही कुछ संस्थाओं, व्यक्तियों, मुहिमों की, जिनको जानकर विटसन की स्टोरी का क्लाइमैक्स और बेहतर लगेगा। गोया दमपुख्त के ऊपर गार्निशिंग। आज की पहली उम्मीद की बात अलीगढ़ से। यहाँ के ताला नगरी में स्थित प्रिसिजन एडवांस सिस्टम और इंजीनियरिंग एंड एनवायरमेंटल सोल्यूशन मिलकर स्वदेशी ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स की तैयारी कर रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि इन ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स को बनाने में इस्तेमाल की गई अधिकतर वस्तुएं और कच्चा माल स्वदेशी है। साथ ही ये चाइना के ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स के मुताबले मुकाबले आधी कीमत के हैं। इंडिजिनस यानी लोकल होने के चलते इनकी रिपेयरिंग भी आसानी से की जा सकती है। डिजाइनर सैयद अबू रेहान ने अपने साथी मोहम्मद हमजा के सहयोग से इस ऑक्सीजन कंसंट्रेटर को तैयार किया है। कुछ हफ्ते पहले जब ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स की भारी दिक्कत चल रही थी, तब इन्होंने एक ऑक्सीजन कंसंट्रेटर का प्रोजेक्ट देखा और इस बारे में पढ़ा कि ये काम कैसे करता है। इसके बाद दोनों इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि इसे ये लोग खुद बना सकते हैं। यूं दो हफ्ते के भीतर पहला ऑक्सीजन कंसंट्रेटर बना डाला। इन्हें अलीगढ़ के कमिश्नर और प्रिसिजन एडवांस सिस्टम के सी ई ओ मनीष बंसल के सहयोग से रॉ मटेरियल मुहैया कराया गया। प्रिसिजन एडवांस सिस्टम के चालीस लोगों की टीम अब भी इस प्रोजेक्ट पर काम कर रही है। अब तक ये लोग तीस से अधिक ऑक्सीजन कंसंट्रेटर मशीनें तैयार कर चुके हैं। ये मशीनें एक एन जी ओ के सहयोग से अलीगढ़ में इस्तेमाल हो रही हैं। दावा है कि इनका रिस्पॉन्स काफी पॉजिटिव है और ये स्वदेशी कंसंट्रेटर सत्तर से बहत्तर तक का S P O two level उठा के नब्बे से बानवे तक ले आ रहे हैं।
दो हफ्ता पहले हमजा रात में कॉल आती है मेरी और हमज़ा का ये पूरा आइडिया था। उन्होंने ये कहा कि भाई ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा कमी हो रही है, लोगों को मिल नहीं पा रही है। हमारा जो India में प्रोडक्शन ऑक्सीजन का उस लेवल का नहीं है जिस लेवल की डिमांड हो गई है, तो हम लोग कुछ ऐसा करें कि ये क्राइसिस कम हो सके। तो हमने एक प्रोडक्ट देखा ऑक्सीजन कंसनट्रेटर। तो हम ऑक्सीजन कंसनट्रेटर कैसे काम करता है उसके बारे में पढ़ा हम लोगों ने, क्योंकि हम लोग सब यहाँ इंजीनियर्स हैं, तो हमने पेपर वगैरह पढ़े और ये सारे निकाला कि हाँ ये चीज़ बनाई जा सकती है। तो हमने इस पर काम करना शुरू किया और लगभग दो हफ्ता पहले हमने सक्सेसफुली इसको डेवलप कर लिया।
आज की दूसरी स्टोरी राजस्थान के झालावाड़ शहर से है। यहाँ के पांच पेंटर्स अपने आर्ट से कोरोना के प्रति जागरूकता फैला रहे हैं। वीडियो में ये शहर के व्यस्त मामा भांजा चौराहे पर आकर्षक पेंटिंग्स बनाकर लोगों को चेताते हुए दिख रहे हैं। पेंटर्स के इस ग्रुप के मुखिया सुनील पाल कहते हैं कि जिस महामारी से पूरा विश्व प्रभावित है उससे लोग डरे नहीं, लेकिन अपना बचाव जरूर करें।
मैं सुनील पाल, हनी, बब्बी, भवानी जी और ये मेसी, हम ये पांच जनों का ग्रुप है। हम यहाँ झालावाड़ में अदर जगह पे भी यहाँ पे पेंटिंग बनाएंगे। तो इसी तरीके से अदर अलग अलग चौराहे पे यहाँ पे जागरूकता के लिए पेंटिंग बनानी हमारी जारी है।
तीसरी उम्मीद की बात फिर से यूपी से है, इस बार शहर मेरठ से। यहाँ से कोविड पेशेंट्स के लिए उम्मीद की बात बना है एक N G O. Meerut cloth bank नाम का ये एन जी ओ अतीत में जरूरतमंदों को कपड़े वितरित करता आया है। कोविड की दूसरी वेव की भयावहता को देखते हुए अब मेरठ क्लॉथ बैंक ने एक ऑक्सीजन बैंक का भी निर्माण किया है। मेरठ में जिला प्रशासन और नगर निगम के लोगों तक ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए अलग अलग केंद्र बनाए हैं। उन केंद्रों पर ऑक्सीजन सिलेंडर की कमी न हो, इसके लिए मेरठ क्लॉथ बैंक ने शहर के लोगों से खाली सिलेंडर एकत्रित कर प्रशासन को दिए हैं। ऐसे ही एक ऑक्सीजन बैंक की खबर बिहार के समस्तीपुर से भी आई है। यहाँ ये इनिशिएटिव लिया है युवाओं की एक टोली ने। ये युवा व्हाट्सएप और सोशल मीडिया के माध्यम से जरूरतमंदों से कनेक्ट करते हैं और उन्हें मुफ्त में ऑक्सीजन सिलेंडर की होम डिलीवरी करते हैं। इनके पास कुल सोलह ऑक्सीजन सिलेंडर्स हैं जो इन्होंने कुछ गैरेज और बंद हो चुके हॉस्पिटल से जुटाए हैं। इन युवाओं ने समस्तीपुर शहर में तीन अलग अलग जगहों पर ऑक्सीजन बैंक की शुरुआत की है ताकि लीड मिलने पर ये उस जगह पर जल्द से जल्द पहुंच सके जहां इनकी जरूरत है। चौथी उम्मीद की बात मध्य प्रदेश के शिवपुरी से। यहाँ C M H O doctor A L Sharma ने कोरोना से ठीक हुए मरीजों को एक नायाब उपहार देकर हॉस्पिटल से विदा किया। प्राणवायु के मेटाफर के तौर पर इन्होंने कोरोना सर्वाइवर्स को पौधे गिफ्ट किए। हालांकि कोविड के दौरान पौधे या पेड़ किसी भी हाल में ऑक्सीजन सिलेंडर्स और कंसंट्रेटर्स का विकल्प नहीं बन सकते हैं और जाहिर है कि ये बात शिवपुरी के प्रशासन को पता है, इसलिए ही रोज यहाँ दसियों मरीज स्वस्थ होकर घर लौट रहे हैं। सी एम एच ओ की इस पहल की सराहना कम से कम दो कारणों से की जानी चाहिए। पहला, स्वस्थ हुए मरीजों को उम्मीद और मोटिवेशन के साथ विदा करना और दूसरा, लोगों को पर्यावरण के प्रति जागरूक करना।
तो हमने जो पौधे बहुत भेंट किए हैं वो ये बताने के लिए कि आप घर में अपना पौधा लगाएं और पौधे से चूंकि नेचुरल ऑक्सीजन उत्पन्न होती है, तो एक तो ये है दृष्टिकोण कि जिस ऑक्सीजन की कमी हुई वो ऑक्सीजन वातावरण में पर्याप्त मात्रा में बने, इसके लिए पौधा लगाना आवश्यक है। और दूसरा, हम उससे ये देना चाहते हैं कि पौधे की तरह आप हमेशा स्वस्थ और हरे भरे रहें और प्रसन्न रहें।
जागरूकता की कमी और शिक्षा के चलते बुंदेलखंड के ग्रामीण इलाकों के बीच के लोगों के बीच कोरोना वैक्सीन को लेकर अलग अलग तरह की भ्रांतियां हैं। यहाँ कोरोना काल में आशा वर्कर्स का विरोध करने के कारण दो लोगों पर एफ I R भी हो चुकी है। इसी सब के चलते निवाड़ी मध्य प्रदेश के पुलिस अधीक्षक आलोक कुमार सिंह के द्वारा वैक्सीनेशन को लेकर जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। वो इस इलाके के ग्रामीण इलाकों में शत प्रतिशत वैक्सीनेशन सुनिश्चित करना चाहते हैं। आलोक के इस जागरूकता अभियान के तहत बुंदेली लोक गीतों के माध्यम से गांव-गांव जाकर लोगों को जागरूक किया जा रहा है। बुंदेली लोकगीत इसलिए क्योंकि यही वो माध्यम और भाषा है जो बुंदेलखंड के ग्रामीण अंचलों के लिए सरल और सहज है।
मास्क है बहुत जरूरी, टीका मास्क है बहुत जरूरी, दो गज की हो सबसे दूरी, दो गज की हो सबसे दूरी। भैया।
ये लोकगीत संतोष पटेल द्वारा लिखे गए हैं, जिसे वो गांव-गांव गुनगुनाते भी नजर आते हैं। उनके साथ लोकगीत एवं राई गाने वाले बुंदेली लोक कलाकार भी रहते हैं। अगली उम्मीद की बात लखनऊ से। यहाँ के जानकीपुरम में रहने वाले युवा पंकज प्रसून पेशे से कवि हैं और दर्जनों किताबें लिख चुके हैं। कुछ दिनों पहले तक कोविड से संक्रमित थे और अब नेगेटिव हैं। नेगेटिव होने के बाद तकरीबन सत्रह अन्य कोविड संक्रमितों को प्लाज्मा डोनेट कर चुके हैं और अब आओ गांव बचाओ नाम की मुहिम चला रहे हैं। इस मुहिम का उद्देश्य है कोविड के इलाज और बचाव के लिए गांवों में भी शहर जैसी सुविधाएं पहुंचाना। आओ गांव बचाओ ने एक कोविड हेल्प नाम की टीम का गठन किया है और इस मुहिम से ऐसे डॉक्टरों को भी जोड़ा गया है जो ग्रामीणों को फ्री में ऑनलाइन सलाह दे सकें। पंकज अपनी मुहिम के माध्यम से रायबरेली के तीस गांवों में कोविड केयर सेंटर खुलवाकर उनमें फ्री दवाई, डॉक्टरी सलाह, ऑक्सीमीटर जैसी सुविधाएं उपलब्ध करा रहे हैं। इसके लिए उन्होंने सोनू सूद और कुमार विश्वास से मदद भी मांगी थी। जवाब में दोनों ने ही पंकज को उनकी इस मुहिम के लिए कोरोना किट्स, ऑक्सीमीटर और ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स भिजवाए थे। आज की सातवीं स्टोरी एम पी के बालाघाट जिले में स्थित वारासिवनी नाम के नगर से है। यहाँ के व्यापारियों का व्हाट्सएप पर एक ग्रुप है, नाम है व्यापारी ग्रुप। जब कोविड की दूसरी वेव के दौरान संक्रमण बढ़ने लगा तो ग्रुप में एक विचार आया कि क्यों ना अपने कस्बे को ऑक्सीजन की कमी से हो रही मौतों से बचाया जाए। इस विचार से सहमतियों की कोपलें फूटी और देखते ही देखते ग्रुप के सदस्यों ने चंदा देना शुरू कर दिया। टीवी टुडे के संवाददाता अतुल वैद्य के अनुसार इकट्ठा हुए पैसे से पहले तो वारासिवनी के इन व्यापारियों ने पंद्रह ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स की व्यवस्था की और अब ये ग्रुप अट्ठाईस ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स के साथ रोज दसियों लोगों की जान बचाने में अपनी भूमिका निभा रहे हैं।
ये लोग ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स देने के साथ साथ ज़रूरतमंदों को इसे चलाने का तरीका भी बताते हैं और आवश्यकता पड़ने पर दवाएं और बाकी मदद भी करते रहते हैं।
को और उसके लिए हम सभी ने व्यापारियों ने मिलकर एक मुहिम चालू की है। व्यापारी परिवार एक ग्रुप है, व्हाट्सएप ग्रुप, और उसमें सभी व्यापारियों ने, छोटे बड़े व्यापारियों ने एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार ऐसा करके हमने सहयोग निधि,
कितनी मशीनें आपने?
हमने करीब करीब कुछ मशीनें हमें दानदाता मिले, मशीन के दानदाता उन्होंने मशीन दी और बाकी हमने मशीन क्रय की है। ऐसा करके लगभग तेईस मशीनें हमारे पास जमा हुई है।
तेईस मशीनें हैं आपके पास।
जी जी।
अभी जैसे यहाँ पे दो मशीन दिख रही हैं और बाकी मशीन नहीं दिख रही हैं,
बाकी इक्कीस मशीनें सब रोगियों को, मरीजों को गई हुई है कि कोई घर नहीं, निःशुल्क देते हैं ये, कोई इसका पैसा नहीं है।
इसका आप कितना पैसा लेते हैं?
एक दिन रहे, दो दिन रहे, चार दिन रहे, निःशुल्क है, इसमें कोई पैसा नहीं है।
अगली स्टोरी निखिल तनेजा और उनकी संस्था के बारे में। निखिल एक निर्माता, लेखक और कहानीकार हैं। Bill Gates Foundation, Yash Raj Films और एम टी वी के साथ काम कर चुके हैं। इनकी संस्था का नाम है युवा। महामारी के दौर में युवा के मेंबर्स सोशल मीडिया का उपयोग कर लोगों तक कोरोना महामारी से रिलेटेड रिसोर्सेज पहुंचा रहे हैं। आज की तारीख में राष्ट्रीय स्तर पर इनकी टीम के साथ हजार के करीब युवा जुड़ चुके हैं। इस पूरी टीम को राज्य स्तरों पर बांटा गया है, जिनके माध्यम से सोशल मीडिया से आई एस ओ एस रिक्वेस्ट से रिलेटेड रिसोर्सेज ढूंढे और वेरीफाई किए जाते हैं और फिर उन्हें जरूरतमंदों से कनेक्ट किया जाता है। इनके पास आने वाली रिक्वेस्ट्स में प्लाज्मा, अस्पताल, bed, medicine, oxygen cylinder, oxygen concentrator जैसी चीजें शामिल होती हैं। संस्था अलग अलग फील्ड के विशेषज्ञों के साथ मिलकर काम कर रही है। जैसे इनके साथ एम बी बी एस डॉक्टर भी जुड़े हैं, जो डॉक्टर ऑन कॉल नाम की मुहिम के अंतर्गत लोगों से जुड़े रहते हैं। कोविड महामारी के दौरान अब तक इनकी संस्था ने लगभग तेरह सौ लोगों तक मदद पहुंचाई है।
ऐसे बहुत लोग हैं हमारे देश में, स्पेशली नौजवान, जो मुश्किल घड़ी में सबसे आगे खड़े होते हैं। अ, तो हमने युवा ने एक इनिशिएटिव शुरू किया, युवा वॉलंटियर्स, ऐसे कई युवाओं को इकट्ठा करने का जो इस समय सेफ हैं, सुरक्षित हैं, अ, शायद कोविड रिकवर्ड हैं और जो मदद करने के काबिल हैं और मदद करना चाहते हैं, अ, और जिनके साथ और जिनको साथ जोड़कर हम उन लोगों की सहायता कर पाएँ जो मुश्किल समय से गुजर रहे हैं। अ, हमारा एक ही गोल रहा है कि ऐसी घड़ी में कोई अकेला ना पड़े। किसी को भी अगर कोविड है, किसी के अ, प्यार करने वालों को कोविड है, अ, किसी के रिश्तेदारों को कोविड है, उन्हें ये ना लगे कि वो अकेले हैं और उनकी कोई मदद करने वाला नहीं है।
आज की अंतिम उम्मीद की बात छोटी सी है पर भावुक करने वाली है। हमारी टीम में एक साथी हैं मनोज, मनोज कुमार, जिन्हें हम जरी पुकारते हैं। जरी इन दिनों राजस्थान में है, कोविड की ज़मीनी हकीकत की रिपोर्टिंग के चलते, ताकि वो आप तक कोविड की रिपोर्ट्स और असली हालात ज़मीन के पहुंचा पहुंचा सकें। वो बताते हैं कि लक्ष्मणगढ़ में अपनी रिपोर्टिंग के दौरान वो कुछ मिनटों से एक व्यक्ति को देख रहे थे। जेरी को अधेड़ से दिखने वाले वो व्यक्ति रास्ता भटक गए, जेरी को ऐसा लगा। लेकिन कुछ देर बाद जेरी को अंदाजा हुआ कि उन्हें दिखता नहीं है, वो देख नहीं पाते। जेरी ने उनका हाथ पकड़कर रास्ता दिखाया और पूछा कि आपको कहाँ जाना है, तो जवाब आया पेट्रोल पंप के बगल वाली सड़क पर। हमारे साथी ने उन्हें वहां छोड़ा और फिर पूछा आपको कहीं और छोड़ दूं? उन्होंने कहा मैं चला जाऊंगा, मेरा रोज का है। जेरी काफी देर तक उन्हें चिंतामग्न देखते रहे। वो सही से चले तो जाएंगे ना, ये सोचते रहे। तभी दो बच्चों की आवाज सुनाई दी, पापा आ गए, पापा आ गए। वो दोनों बच्चे दूर से भागते हुए आए। पास आकर उन्होंने पिताजी की लाठी उठाई और उन्हें रास्ता दिखाते हुए जेरी की आंखों से ओझल हो गए। अब आप कहेंगे कि जेरी की ये स्टोरी इमोशनल तो करती है, पर इसमें उम्मीद की बात क्या है? वो ये कि बाद में लोकल रिपोर्टर के माध्यम से पता चला कि ये व्यक्ति सिंगोदरा से लक्ष्मणगढ़ लक्ष्मणगढ़ तक की लगभग पाँच किलोमीटर की दूरी पैदल तय करते हैं। और वजह क्या है, रास्ते में बने ये हर घड़े मटके के प्याऊ को भरते हैं। आज भी वो शायद पानी भरने ही निकले थे। अब सोचिए वो क्या चीज़ है जिसके चलते सूरदास अति विचित्र हरि की छवि देख लेते थे, जिसके चलते रविंद्र जैन लिख लेते थे सुनैना दूर आसमानों को तुम देखो और मैं तुम्हें देखते हुए देखूं, और जिसके चलते हमारी लास्ट स्टोरी के ये अनाम हीरो पथिकों की प्यास बुझा रहे हैं बिना किसी रिटर्न की उम्मीद के। देखिएगा एक दिन ऐसी ही कोई उम्मीद की अनुपस्थिति मानवता की आखिरी उम्मीद की बात बनेगी। आज का उम्मीद का संदेश है विनोद मीना द्वारा। विनोद ने आई I T Roorkee से बीटेक किया है। इन दिनों दिल्ली में यू पी एस सी की तैयारी कर रहे हैं। फेसबुक और व्हाट्सएप के माध्यम से अब तक करीब आठ सौ लोगों की हेल्प कर चुके विनोद कैसे वन मैन आर्मी बने हुए हैं, आइए जानते हैं।
Covid से रिलेटेड मेरी यह जर्नी स्टार्ट हुई दिल्ली में ऑक्सीजन की कमी के समय। बाद में ऑक्सीजन के अलावा अन्य सभी कोविड रिलेटेड रिसोर्सेज भी धीरे धीरे इसमें ऐड होते चले गए एवं सहायता पहुंचाने का क्षेत्र भी बढ़ता गया। अभी तक दिल्ली एन सी आर जो कि मेरा कोर एरिया है, उसके अलावा चंडीगढ़, अहमदाबाद, बेंगलोर, पटना, कोलकाता, देहरादून, हरिद्वार, ऋषिकेश, इंदौर, भोपाल, सागर, रतलाम, जयपुर, उदयपुर, टोंक, भीलवाड़ा, जोधपुर, मेरठ, आगरा, कानपुर, लखनऊ तक मैंने किसी न किसी प्रकार के कोविड रिसोर्सेज के रूप में सहायता की है। इस पूरी जर्नी में मेरा दो चीज़ों का विशेष योगदान रहा है। पहला, इंटेंसिवली पूरी तरह से इसी को समय देना एवं दूसरा मेरे आज तक के कॉन्टैक्ट्स एवं मेरे फ्रेंड्स के कॉन्टैक्ट, जिन्होंने इसमें बेहतरीन भूमिका निभाई है।
अतः समुद्र में या समुद्र के बीचों बीच किसी वीराने द्वीप में फंसे हुए लोग इस आस में बोतल में एक चिट डालकर उसे बहाते आए हैं कि कोई उसे पढ़ेगा और सहायता के लिए आएगा। सोचिए उम्मीद की हाइट और क्या होगी। आज तक लोगों को हजारों ऐसे एस ओ एस मैसेज मिल चुके हैं, कई तो एक सदी से भी ज्यादा पुराने। जैसे स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है बारह जून अठारह सौ छियासी का ये मैसेज जो दो हज़ार अठारह में डिस्कवर हुआ।
अप्रैल दो हज़ार तेरह में भी एक ऐसा ही मैसेज किनारे लगा जिसने मीडिया में खूब सुर्खियां बटोरी। मैसेज जो किसी जॉनथन ने किसी मैरी को उन्नीस सौ पचासी में लिखा था, एक वादे में बंद कर। मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे में भी एक मछुआरे को एक बोतल में चौरासी साल पुराना एक पत्र मिला। इसे एक ब्रिटिश सैनिक ने नौ सितंबर उन्नीस सौ चौदह को अपनी पत्नी के लिए लिखा था और अपनी मृत्यु के कुछ दिनों पहले बियर की एक बोतल में भरकर समुद्र में बहा दिया था। पत्नी की भी मृत्यु उन्नीस सौ उन्यासी में हो गई थी। बाद में न्यूजीलैंड पोस्ट ने अपनी खर्च पर इन दोनों की बेटी को यह लेटर डिलीवर किया, बेटी जो अब छियासी साल की हो चुकी थी। सोचिए, लोग गुजर गए गए मगर उनकी उम्मीदें अथाह सागर में बहती हुई एक दिन किनारा पा गई। शायद बोतल में बंद संदेशों की ऐसी ही कोई स्टोरी विटसन ने भी सुनी होगी। वही विटसन जिसकी कहानी हमने आपको शो की शुरुआत में सुनाई थी मगर अधूरी छोड़ दी थी। तो विटसन ने भी झरने में एक बोतल बहा दी। भीतर चिट पर लिखा, हम यहाँ झरने पर फंस गए हैं, कृपया सहायता करें। उम्मीद बहुत थोड़ी थी कि यह मैसेज किसी तक पहुंचेगा, और पहुंचेगा भी तो ज्यादा आशंका ये थी कि खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक। मगर ज्यादा रही आशंका हारी और बहुत थोड़ी रही उम्मीद जीत गई। करीब आधे किलोमीटर की दूरी पर ही हाइकर्स को उनका यह तैरता हुआ संदेश मिला, जिसे कुछ ही घंटों बाद पंद्रह जून की आधी रात के आसपास विटसन और उसकी फैमिली को रेस्क्यू कर लिया गया। तो अंत में ये कहना है कि कई बार सिर्फ उम्मीद से भी मंजिल मिल सकती है, इसलिए उम्मीद को अपना रहगुजर बनाए रखिए, बाकी सहयात्री तो आते जाते रहेंगे। और हाँ, साथ में औरों के लिए भी उम्मीद बनिए। रोज़ सुबह खुद से पूछिए आज का दिन कैसा होगा, और रोज़ सुबह खुद को उत्तर दीजिए, जैसा मैं चाहूँगी वैसा ही होगा। अलविदा।